नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel Maths Mania by Ram Singh में दोस्तों, जहां पर अपन ने सर्कल शुरू कर लिया था। सर्कल के अंतर्गत अपन क्वेश्चन नंबर 40 तक कंप्लीट कर चुके थे। आज अपन जा रहे हैं दोस्तों क्वेश्चन नंबर 41 से आगे के क्वेश्चंस को कंप्लीट करने दोस्तों। तो बिना टाइम खराब किए अपन देखते हैं क्वेश्चन नंबर 41 क्या कहता है दोस्तों। तो क्वेश्चन नंबर 41 देखिए, दिए गए चित्र में, कहने का मतलब इसमें भी एक डायग्राम दिया गया है आपको, और अपन उस डायग्राम को बना लेते हैं। सबसे पहले एक सर्कल बनाएंगे अपन। फिर इस डायग्राम में अपन को दिया गया है कि सेंटर से होकर सेंटर से होकर एक एंगल बन रहा है, और ये अप्रोक्स यहां पर ये पॉइंट यहां से यहां मिला हुआ है, ये पॉइंट यहां से यहां मिला हुआ है, और ये यहां मिला हुआ है। ये एंगल अपन को दे रखा है, कितना दे रखा है 150 डिग्री। कितना दे रखा है 150 डिग्री। और नेमिंग की बात करें तो पी क्यू आर एस है, पी क्यू आर और एस। तो दोस्तों आपको पता है ये चक्रीय चतुर्भुज है, 150 अगर ये है तो ये कितना होगा, ये 30 डिग्री होगा। चक्रीय एक और क्वालिटी दोस्तों के, अगर ये सेंटर पे हो, डायमीटर पे कोई भी एंगल होता है वो कितने का होता है, ये 90 डिग्री का होगा। तो दोस्तों ये कितना हो जाएगा 90 और 30 कितना हो गया 120, तो ये कितने का हो गया 60 डिग्री का हो गया। आपका आंसर आ गया। आपको एस क्यू पी पता करना था जो कि 60 डिग्री का ऑप्शन नंबर सी है दोस्तों। बहुत ही आसान सवाल दोस्तों, कुछ नहीं करना था आपको, आपको केवल देख के पहचानना था कि आपको किधर जाना है, और आप एक सेकंड में इसका आंसर निकाल लेंगे। चलिए क्वेश्चन नंबर 42 की तरफ चलते हैं दोस्तों। तो सवाल नंबर 42 देखिए, इसने कहा यदि दो वृत्तों के केंद्र के बीच की दूरी उनकी त्रिज्याओं के योग से कम हो, तो कम कब हो सकती है दोस्तों, मैं बता देता हूं आपको। एक सर्कल ये है और दूसरा सर्कल दोस्तों ये है, तभी तो आप देखिए कम होगा। क्यों कम होगा कि ये देखिए यहां से अगर यहां पर हो और यहां से यहां पर हो तो ये क्या हो गया, यहाँ प्रतिच्छेदित हो रहे हैं, तभी कम होगी दूरी, नहीं तो नहीं होगी। अगर यही सर्कल यूं होता और यूं होता तो ये और और कम हो जाती, मतलब जब प्रतिच्छेदित होगी तब ये होगा। तो आपका आंसर कौन सा है, ऑप्शन नंबर सी है। याद रखिएगा त्रिज्याओं के योग जो होगी वो कम कब होगा, जब वो दोनों प्रतिच्छेदित होंगे, या फिर अगर वो यूं जुड़े हुए होते कि ये ऐसे स्पर्श, बाहरी स्पर्श जिसे क्या कहते हैं बृहत स्पर्श, तो उसमें क्या होता है ये पूरा पूरा होता, ये एग्जैक्ट आता। अगर वो कहता अंत स्पर्श, तो अंत स्पर्श में कैसे होता है दोस्तों, अंत स्पर्श में भी बहुत कम होता, लेकिन फिर भी ये देखिए ऐसे होता, यहां से आता ये और इसका रेडियस यहां से जाता, ठीक है। तो ये अंत स्पर्श हो गया और इनमें से कोई नहीं ऑप्शन, लेकिन आपका प्रतिच्छेदित था क्योंकि कम है, कम का मतलब यही हो गया। चलते हैं दोस्तों अगले क्वेश्चन नंबर 43 की तरफ। क्वेश्चन नंबर 43 क्या कहता है देखिए, दिए गए चित्र में इसने भी फोटो दिया है, तो अपन एक बार पहले तो फोटो बनाएंगे दोस्तों। ये लीजिए सर्कल बन गया। उसके बाद में अपन को इसने दिया है ये कोई सेंटर है, सेंटर से एक एंगल यहाँ बना रहा है, ठीक है, एक एंगल यहाँ बना रहा है और दूसरा यहाँ बना रहा है, ठीक है, और इसने इस लाइन को और नीचे ले लिया है। ये दिया है इसने A D A B C D E, ये ए बी सी डी ये ई। आपको इसने ये वाला एंगल दिया है, कितना दिया है, एडीसी दिया है 136 डिग्री। एक चीज समझ में आ गई दोस्तों, मैं यहाँ से इस एंगल को खींच लेता हूँ ताकि चक्रीय चतुर्भुज बन जाए, और जैसे ही खींचा मैंने ये एंगल कितना हो गया, ये 136 बटे दो हो गया, जो कि कितना होता है, अड़सठ होता है। ये बात मेरे को यहाँ से समझ गई। जब ये अड़सठ है तो ये भी क्या होगा, ये भी 68 डिग्री होगा। ये थ्योरम मैं पहले ही आपको बता चुका हूं, जब चक्रीय चतुर्भुज हो तो उसमें ये कोण जो होगा ये इसके बराबर होगा। ये बात आपको यहाँ से समझ आ गया। आपका आंसर आ गया ऑप्शन नंबर ए। आपको यही तो निकालना था, सी बी ई तो निकालना था, कुछ नहीं करना था दोस्तों। एक एंगल ऊपर खींचा होता तो सब आंसर आ जाते। चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर 44 क्या कहता है दोस्तों। क्वेश्चन नंबर 44 देखिए क्या है, दी गई आकृति में वृत्त का केंद्र वो है, एओसी 90 डिग्री है। चलो दी गई आकृति है, इसमें भी दी गई आकृति में अपन एक और फोटो बना लेते हैं सीक्वेंस में। सॉरी ये अच्छा नहीं बना है तो एक बार इसको अपन ये लीजिए, एक बार अपन इसको वापस बना लेते हैं और ये सर्कल बना लिया अपन। ठीक है दोस्तों, अब सर्कल के अंदर इसने क्या बोला है, इसने बोला है कि दी गई आकृति में वृत्त का केंद्र ओ तथा एओसी 90 डिग्री है। तो अपन क्या करेंगे, वृत्त का केंद्र बना लेते हैं पहले, ठीक है, फिर एक यहाँ पे बना लिया और एक यहाँ पे बना लिया, ठीक है। फिर इसने कहा है कि एक अपन यहाँ से यहाँ मिला देते हैं और इसको यहाँ से यहाँ मिला देते हैं और इसको यहाँ से यहाँ मिला देते हैं। इसको इसने कहा ये 90 डिग्री है, इसको इसने कहा ये 80 डिग्री है। ये बात अपन को समझ में आ चुकी है दोस्तों। सॉरी ये 110 डिग्री दिया है, 110 डिग्री, 110 डिग्री है। आपको पता है दोस्तों जब ये 110 है और ये ये वाली साइड, ये वाली साइड और ये वाली साइड तीनों रेडियस ऑफ सर्कल है, तीनों बराबर है, मतलब वृत्त की त्रिज्याएं हैं, इसलिए बराबर। जब ये 110 है तो बचा कितना, 70 बचा, 70 बटे दो कितना होगा, 35। तो ये वाला एंगल कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा 35 डिग्री। जब ये 35 है, ये 90 है, तो ये कितना हो जाएगा, ये भी तो दोनों बराबर हैं भुजाएं, तो ये एंगल भी बराबर होगा। तो यहाँ पे कितना बचा, 180 में से 90 जाएंगे, 90 बचेंगे तो बटे दो करो कितना आएगा, 45 डिग्री आएगा। तो ये भी कितना हो जाएगा, ये भी 45 डिग्री। अच्छा 45 और 35 कितना हो जाएगा, ये 80 डिग्री हो जाएगा और आपका आंसर हो जाएगा। आपको ये वाला एंगल पूरा बताना था, ये कितना है, 80 डिग्री। तो क्या आपका आंसर कौन सा है, ऑप्शन नंबर डी आपका आंसर है दोस्तों। आशा करता हूँ समझ में आया होगा, बहुत ही आसान क्वेश्चन, कुछ भी नहीं करना है दोस्तों क्वेश्चंस के अंदर। चलिए क्वेश्चन नंबर 45 की तरफ चलते हैं दोस्तों। किसी वृत्त का व्यास 30 सेंटीमीटर है। लो जी वृत्त बना ही लेते हैं ना, ये लो बना लिया जी। इसका व्यास जो है वो 30 सेंटीमीटर है, तो त्रिज्या कितनी होगी? अब इसमें क्या दे, इसकी एक जीवा 24 सेंटीमीटर लंबी है, ये लो ये जीवा है 24 सेंटीमीटर, ए बी कोई जीवा है 24 सेंटीमीटर, ठीक है। इस वृत्त के केंद्र की जीवा की लांबिक दूरी कितनी होगी? जब ये यहाँ से मैं लंब डालूंगा और यहाँ से जोड़ दूंगा तो ये दिया हुआ है, त्रिज्या कितनी दी हुई है, ये 15 दी हुई है, ये 15, ये 24 दी थी, ये कितना हो गया 12। आपको पता है 5 को किससे गुणा किया, 5 को 3 से गुणा करूंगा, ये किसको हो गया 3 से किसको, 4 को 3 से गुणा किया, तो यहाँ पे क्या होगा, यहाँ पे 3 को 3 से गुणा करेंगे, बस आंसर आ जाएगा। और 3 दिया 9, आपका आंसर कौन सा, ऑप्शन नंबर सी। ट्रिपलेट आपको 3 4 5 ट्रिपलेट याद रखनी थी दोस्तों, ये ट्रिपलेट्स है, मैंने बहुत ही अच्छे से पढ़ाई है दोस्तों, आप जाके वीडियो देखें ट्रिग्नोमेट्री का, त्रिकोणमिति का दोस्तों, जिसमें 3 4 5 होता है, 8 15 17 होता है, 7 24 25 होता है, 9 40 41 होता है, ठीक है। ऐसे ही कुछ एक दो और ट्रिपलेट हैं जो आपकी ट्रिपलेट याद रखनी है दोस्तों, बाकी कुछ नहीं है, ये सिंपली आप इसको याद करोगे आपके आंसर आते जाएंगे। चलिए क्वेश्चन नंबर 46 क्या कह रहा है देखिए, 46 दी गई आकृति में वृत्त के बाहर बिंदु P से जीवाएं पी ए और पी सी खींची जाती है। चलिए अपन देख लेते हैं, ये एक सर्कल है, कोई इसने बोला कि जीवाएं हैं, ये लीजिए, और ये पॉइंट P है, बिंदु बाहर बिंदु P है, पी ए और पी सी खींची जाती है, मतलब ये A है और ये C है, ठीक है। ये B ले लेते हैं और ये D ले लेते हैं। अब दोस्तों मैंने आपको जब बताया था, एक थ्योरम बताई थी मैंने कहा P A into P B होता है, तो P A into P B बराबर होता है ये किसके, P C into P D के। बस ये आपको बताना, पी ए आपको दे रखा है 8, पी बी आपको निकालना है, तो ये एक्स ले लो, पी सी आपको, पी सी आपको दे रखा है, पी सी है ना, पी सी टोटल है, टोटल है तो ये कितना दे रखा है, ये दे रखा है 3, ये कितना दे रखा है, ये दे रखा है 4, तो टोटल कितनी हो गई 7, तो ये हो गया 7, पी सी 7 हो गया। पी डी कितनी दे रखी है, पी डी आपको दे रखी है 4, तो 4 से ये 2 बार, और x बराबर हो गया 7/2 जो कि होता है 3.5। आपका उत्तर आ गया ऑप्शन नंबर बी आपका उत्तर सही है। बस आपको इतना सा निकालना था, कुछ करना ही नहीं है क्वेश्चंस में दोस्तों। चलते हैं दोस्तों अगले सवाल की तरफ, सवाल नंबर 47। 47 में भी दी गई आकृति है। अपन सबसे पहले तो फोटो बनाएंगे दोस्तों। ये लीजिए सर्कल बना लिया। इसके बाद में इसने दिया है सर्कल में ये तो सेंटर है, इसने कहा ऐसे एंगल खींच दो, फिर इसने कहा यहाँ से भी एक एंगल खींच दो, ठीक है, और इसको अपन मिला लेते हैं। अब इसने कहा ये ए है, ये बी है, ये सी है, ये ओ है, और ये वाला एंगल जो है ये 60 डिग्री है। ये बात इसने बता दी। अब अपन को बताना बी ओ सी, आपको पता है इस ये क्या होता है, ये इसका आधा होता है, तो ये कितना होगा, डबल हो जाएगा, 120 हो जाएगा। आपका आंसर आ गया, कुछ नहीं करना है, डायरेक्ट आंसर था इसमें। तो पेन चलाने की आवश्यकता भी नहीं होनी चाहिए, फोटो देख के आंसर लिख सकते थे। क्वेश्चन नंबर 48 की तरफ चलते हैं दोस्तों। किसी वृत्त में ये लो 48 में इसने कहा है, वापस वही जो अपन ने क्वेश्चन अभी किया था, दो जीवाएं हैं, ये लीजिए एक, ये लीजिए दो, ये सर्कल का कोई सेंटर रहा होगा, यहाँ पे सेंटर रहा होगा। चलिए अब इन जीवाओं की नामांकन कर देते हैं ए बी और ए बी और सी डी, ये लीजिए सी और डी। दोस्तों इसने कहा ये चार छः है और पांच और एक्स है, ये चार और ये छः है, ये पांच और ये एक्स है। तो आपको पता है चार इंटू छः बराबर पांच इंटू एक्स होता है, तो छः चौक चौबीस, तो एक्स बराबर हो गया चौबीस बटे में पांच, जो कि कटेगा तो चार पांच चौक बीस पॉइंट आठ। आंसर क्या हो गया चार पॉइंट आठ, जो कि आपका आंसर ऑप्शन नंबर बी है। क्यों? क्योंकि इसमें क्या होता है, इसमें अगर ये पॉइंट ई ले लेता हूं तो इसमें होता है ए ई इंटू में ई बी बराबर सी ई इंटू में ई डी, ये होता है। और ये जो वैल्यू दे रखी है वो डायरेक्ट आपने वैल्यू डाली और आपका आंसर आ गया। ये थ्योरम है, मैं आपको पहले भी बता चुका हूं, पहले वीडियो को आप जरूर ध्यान से देखिए। चलिए अपन चलते हैं क्वेश्चन नंबर 49 की तरफ दोस्तों। 49 क्या कह रहा है, यदि एक वृत्त में जीवा ए बी केंद्र ओ पर 120 डिग्री का कोण बनाती है, कोई वृत्त है, अब एक सबसे पहले तो सर्कल बना लेते हैं, ठीक है, ये कोई जीवा है ए बी, ये लीजिए ये ए है, ये बी है, ये कोई सेंटर है। इसने कहा यहाँ और यहाँ पे ये 120 डिग्री का एंगल है, ठीक है। अब इसने क्या कहा है, तो ए ओ बी का मान क्या होगा, ए ओ बी ओ बी का मान क्या होगा दोस्तों। इसने ए ओ बी का मान पूछा, वो 120 डिग्री ही होगा। जब सेंटर में बना रहा है ए ओ बी का मान पूछा है, ओ सेंटर है, तो क्वेश्चन में इसने कहीं ना कहीं मिस्टेक की होगी दोस्तों। अपना आंसर क्या रहेगा, अभी भी 120 ही रहेगा। क्यों? क्योंकि इसने ए ओ बी पूछा है और वो 120 है। अगर वो ये वाली साइड और ये वाली साइड बराबर है दोस्तों, क्यों, दोनों क्या है, त्रिज्या है वृत्त की। आपको पता है जब ये 120 है, तीनों एंगल कितने होंगे, 180 माइनस करो 120, कितना आया 60।
साठ बटे में दो करोगे तो कितना आएगा, तीस डिग्री। तो ये वाले जो एंगल है, ये वाले एंगल कितने हो जाएंगे, ये भी तीस डिग्री का हो जाएगा और ये भी तीस डिग्री का हो जाएगा। तो आपको तीनों कोई भी पूछता तो आपने तीनों ही निकाल लिए दोस्तों। तो या तो आपका आंसर क्या होता है, ये होता है, या आपका आंसर ये होता। अब इसने यहाँ गलती से छापा है या फिर क्वेश्चन यही पूछना चाहता है कि आपको कंफ्यूज करना चाहता है, सेम ही क्वेश्चन को ही आंसर पूछ लिया इसने, ठीक है। चलिए दोस्तों करते हैं पचास नंबर सवाल। पचास नंबर सवाल क्या कहता है, देखिए किसी वृत्त में ए बी तथा बी सी दो जीवाएं हैं। सबसे पहले तो अपन बनाएंगे क्या, एक वृत्त बनाएंगे। क्वेश्चन नंबर पचास, किसी वृत्त में ए बी किसी, सबसे पहले एक बनाओ वृत्त, ठीक है। दोनों में प्रत्येक केंद्र ओ से तीन सेंटीमीटर दूर है। ये लीजिए, ये ए बी है, ये दूसरी जीवा है और ये यहाँ पर है, ये यहाँ से ये भी तीन सेंटीमीटर है और यहाँ से ये भी तीन सेंटीमीटर है, ठीक है। जब इसने कहा ये आठ है तो मतलब ये चार रहा होगा और ये केंद्र रहा होगा। जब ये तीन है, ये भी तीन है, तो ये भी चार रहा होगा और ये पांच रहा होगा, तो त्रिज्या क्या होगी, पांच। तो इसने पूछा है बीसी का माप, बीसी क्या है, दूसरी वाली कॉर्ड है तो इसका माप आठ है, तो इसका माप भी क्या होगा, आठ ही होगा, क्योंकि सर्कल से उतना ही दूर है। तो आपको पता है कि ये तीन चार पांच होगा, ये चेंज नहीं हो सकता, इन दोनों का माप बराबर होगा, दोनों ही जीवाएं जो होगी वो एक दूसरे के बराबर होगी। ये बात आपको याद रखनी है और ध्यान में रखनी है, ठीक है दोस्तों। तो चलिए दोस्तों बात करते हैं अपन क्वेश्चन नंबर इक्यावन की। इकतालीस नंबर, त्रिभुज एबीसी के शीर्षों को केंद्र मानकर तीन वृत्त खींचे गए। सबसे पहले अपन एक काम करते हैं, एक ये ज्यादा बड़ा वृत्त नहीं बनाते हैं आप, एक बार इसको हटाते हैं, अपन ज्यादा बड़ा वृत्त नहीं लेंगे, अपन लेंगे छोटा सा वृत्त, ठीक है दोस्तों। अपन लेते हैं तीन छोटे वृत्त लेते हैं, ये हो गया, ठीक है, दूसरा वृत्त हो गया, ये हो गया, तीसरा वृत्त हो जाएगा, ये हो गया, ठीक है। अपन मान लेते हैं तीनों वृत्त टच हो रहे हैं, जब टच हो रहे हैं तो ये एक ट्रायंगल है, ये त्रिभुज ऐसा कुछ बन रहा है, ये टच हो रहे हैं, ये अपन कट गया लेकिन वो आपको काटना नहीं है, ठीक है। यदि त्रिभुज की भुजाएं चार है, अगर ये भुजा चार है, मान लेता हूं ये वाली भुजा क्या है, ये चार है, तो ये कितना हो जाएगा, ये दो और ये दो हो जाएगा क्योंकि टच हो रहे हैं, ठीक है। छह है तो ये तीन और तीन हो जाएगा, आठ है तो ये चार और चार हो जाएगा। अब इसने क्या पूछा है, तो तीनों वृत्तों की त्रिज्याओं का योग कितना होगा, इसकी त्रिज्या कितनी होगी, चार, एक वृत्त की त्रिज्या कितनी होगी? चार, चार और दो छह, छह और तीन नौ, भाई एक की या तो ये तीन तीन होगी, यू मान लीजिए, ठीक है, ये चार चार होगी, भाई ये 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 भी चार होगी, ये भी चार होगी, ठीक है, और ये दो और ये दो होगी, तो वृत्तों की त्रिज्या कितनी होगी? चार तीन सात और दो नौ। तो आपका आंसर क्या है? ऑप्शन नंबर डी। बस सिंपल भाई, उनकी आधी आधी कर दो, भुजा के आधा आधा करके करना था, उसका टोटल करना था और कुछ भी नहीं करना था। क्वेश्चन नंबर 52 की तरफ बढ़ते हैं दोस्तों। क्वेश्चन नंबर 52 क्या कहता है, ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर 52, 10 सेंटीमीटर त्रिज्या वाले वृत्त के अंतर्गत एक समकोण त्रिभुज बनाए बनाया गया, वृत्त का व्यास त्रिभुज की भुजा है। ये लीजिए सर, ये लो। फिर इसने कहा कि वृत्त का व्यास जो है ये ये है व्यास, ठीक है। अब इसने कहा कि जब मैंने एक चीज और बताई थी आपको कि समकोण है तो ये कितना हो जाएगा, ये 90 डिग्री हो जाएगा। अब इसने क्या कहा, 10 सेंटीमीटर वाले, तो ये कितना हो जाएगा, टोटल कितना हो जाएगा, ये टोटल हो गया 20, क्योंकि त्रिज्या थी 10 तो व्यास कितना हो गया, 20 हो गया, ये 90 डिग्री है। अब आपको वृत्त का व्यास तथा त्रिभुज की परिमिति 48 है। अच्छा, परिमिति अगर 48 है तो मतलब अगर मैं इसको मिला लूं और इसको मिला लूं तो ये 20। आप सबसे पहले तो ये ध्यान रखिए दोस्तों कि अगर ये 20 है तो आपको 20 किस किस में आ सकता है, 3 4 5 में आ सकता है एक तो, और किसी में नहीं आ सकता। और 5 को मैं 4 से गुणा करूंगा तभी 20 आएगा, सबसे बड़ी भुजा ही डायमीटर से बड़ी कुछ हो नहीं सकती। ये 20 है तो मैं इसको भी 4 से गुणा करूंगा 16 आएगा, इसको भी 4 से गुणा करूंगा तो 12 आएगा। आपका आंसर 12 और 16 होगा, जो कि आपका आंसर ऑप्शन नंबर सी होगा। 20 के साथ यही रहेगा दोस्तों, और 90 डिग्री पहले से दे रखा है तो आपकी ट्रिपलेट लगेगी ही लगेगी। तो आशा करता हूं दोस्तों ये भी समझ में आया होगा। चलते हैं क्वेश्चन नंबर 53 की तरफ दोस्तों। क्वेश्चन नंबर 53 क्या कह रहा है, एक फर्श की वृत्ताकार परिधि पर तीन लड़के खड़े हैं। ये लीजिए, ये कोई फर्श है, तीन लड़के खड़े हैं, इसने बोला है ये एक दो और ये तीनों खड़े हैं, ठीक है। एक दूसरे के समान दूरी पर यदि फर्श की समान दूरी करेंगे ये तीनों बराबर होंगे, ठीक है। और जब तीनों बराबर होंगे तो ट्राइंगल का एरिया क्या होगा, समकोण सॉरी समबाहु त्रिभुज कौन सा बनेगा, समबाहु त्रिभुज जो कि होता है अंडर रूट थ्री अपॉन चार भुजा का स्क्वायर, ठीक है। एक और आपको पता हो सरकम रेडियस, सरकम रेडियस कह दो, रेडियस क्या होता है ये भी बता देता हूं। ये आर बराबर, कहने का मतलब इस त्रिभुज की, इस सर्कल का रेडियस जो होगा, त्रिज्या जो होगी वो क्या होगी ये, या फिर आप कहें कि हीरोन्स फॉर्मूले से अगर आपने निकाला होता सरकम रेडियस तो एरिया क्या होता, तो एरिया होता ए बी सी अपॉन में फोर आर. ये एक फॉर्मूला है जो कि हीरोन्स फॉर्मूले से निकल के आता है। जब अपन आ, क्या बोलते हैं इसको, ज्योमेट्री पढ़ूंगा तब पढ़ाऊंगा तब मैं आपको बताऊंगा इसके बारे में और डीप में। जब ये हीरोन्स फॉर्मूला की और डीप में बात करेंगे तब बताऊंगा ये कहाँ से निकल के आता है दोस्तों। और ये वाला, ठीक है, दोनों क्या है, एरिया है। जब एरिया है दोनों ही तो under root three upon four x square ले लेते हैं बराबर, ये क्या हो जाएगा, एक्स इंटू एक्स इंटू समबाहु त्रिभुज है तो एक्स हो जाएगा, ठीक है, फोर आर. यहाँ तक की बात समझ में आ गई होगी। फोर से तो फोर कट गया दोस्तों, ठीक है। आर की वैल्यू मेरे को पहले से दे रखी है कितनी, पांच, कितनी दे रखी है, ये पांच मीटर दे रखी है। रेडियस पहले से दे रखा तो आर उधर चला जाएगा, तो एक्स क्यूब, तो इस एक्स स्क्वायर से ये भी तो कट जाएंगे दो एक्स, तो बचा क्या, एक्स ही बचा, और एक्स बराबर कितना आ गया, पांच रूट तीन आपका आंसर आ गया, जो कि ऑप्शन नंबर ए था दोस्तों। आशा करता हूं दोस्तों ये भी क्वेश्चन आपको समझ में आया होगा, बहुत ही आसान क्वेश्चन था, इसमें भी कुछ ऐसा था नहीं जो अपन नहीं समझ सके हों। चलते हैं अगले सवाल की तरफ। अगला सवाल अपन को क्या कहता है, क्वेश्चन नंबर 54 दोस्तों। 54 में क्या दिया है इसने, 54 में कह रहा है दिए गए वृत्त में एक समकोण त्रिभुज एबीसी दिया गया जिसमें एंगल बीएसी बराबर 90 डिग्री। आपको एक बात तो यहां से पता चली गई दोस्तों, समकोण त्रिभुज कहा है इसने, और समकोण त्रिभुज आपको पता है कैसे बनता है, ऐसे बनता है, ये क्या है, व्यास होता है, ठीक है। अब इसने कहा कि ये यहाँ गया और यहाँ गया, ठीक है, फिर इसने यहाँ से एक लाइन खींच दी यूं, ठीक है, ये लाइन खींच दी। अब इसने क्या कहा है, इसने कहा कि ये वाला जो है ये 90 डिग्री है। अब इसने ये कहा ए बी सी डी और ई पॉइंट, ये अपने टोटल पॉइंट है। अब आपको बी ए सी दिया है, बी ए सी बराबर 90 डिग्री है, ये तो इसने 90 डिग्री दिया ही है। जब ये 90 डिग्री है तो बिंदु ए से एक लंब खींचा गया, जब लंब जाएगा तो ये भी 90 डिग्री होगा। ये बात तो समझ में आएगी, ठीक है दोस्तों। ये भी 90 डिग्री हो गया। यहां तक अपन को निकालना क्या है, अपन को निकालना है सी ए डी, ये वाला एंगल निकालना है अपन को, ठीक है, सी ए डी, और दूसरा A D C, A D C, इन दोनों की टोटल बतानी ए डी सी की। आपको पता है ये और ये क्या है, ये रेडियस है। जब रेडियस है ये 90 डिग्री है तो पीछे कितना बचा, 90 बचा, बटे में दो करोगे कितना आएगा, 45 आएगा, और उसमें 90 जोड़ दो, बस आपका आंसर आ जाएगा 135 डिग्री आपका आंसर है, जो कि ऑप्शन नंबर ए है। कुछ नहीं निकालना था दोस्तों। आपको पता है जब ये 90 डिग्री है तो ये और ये दोनों रेडियस की वजह से ये दोनों भुजाएं बराबर है तो आमने सामने एंगल बराबर होंगे, तो बचा कितना, पीछे बचा 90, तो बटे में दो कर दो, दोनों 45 45 के होंगे, तो ये वाला एंगल तो मिल ही गया, और ये अपने पास पहले से था क्योंकि लंब डाला था तो 90 डिग्री था, तो 90 और 45 कितने होते हैं 135, जो कि ऑप्शन नंबर ए था दोस्तों। चलते हैं दोस्तों अगले सवाल की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन अपन को क्या कहता है, देखिए क्वेश्चन नंबर पचपन देखिए, फिफ्टी फाइव दी गई आकृति में अपन आकृति बना लेते हैं। सबसे पहले अपना काम क्या है, फोटो आपका बना हुआ होना चाहिए, और जितना फोटो को आप ध्यान से बनाएंगे उतना ही आपके लिए वो परफेक्शन रहेगा। ये लीजिए और एक ये लीजिए, ये दो चीजें तो मैंने यहाँ बना दी, ठीक है दोस्तों। फिर देखिए अपन ने इस पॉइंट को यहाँ से यहाँ लाए, इस पॉइंट को यहाँ लाए, ठीक है, और इस पॉइंट को यहाँ से यहाँ लाए। अब आपको ये दिया हुआ है 95 डिग्री, ठीक है, ये ए है, ये बी है, ये पॉइंट सी है, ये है ई, ये है एफ और ये है डी। यहां तक की बातें आपको पता है। जब ये 95 है तो अपन को एक चीज तो चक्रीय चतुर्भुज में आमने सामने कोण क्या होते हैं, ये 85 हो जाएगा। ये बात तो धरते ही पता चल गई मुझे। जब अब आपको इसने क्या कहा है कि ये वाली लाइन, ये वाली लाइन और ये वाली लाइन जो है पैरेलल है, और जब पैरेलल होते हैं दोस्तों, जब ये और ये वाली लाइन पैरेलल है तो आपको पता है ऐसे जेड शेप बनता है, और जेड शेप में ये एकांतर कोण जो होते हैं ये दोनों बराबर होते हैं। तो ये वाला कोण अगर 85 है तो ये वाला कितना हो जाएगा दोस्तों, ये भी 85 हो जाएगा। बस ये बात यहां से समझ में आ गई मेरे। जब ये 85 हो जाएगा, ये पहले से उसने सवाल में दे रखा है 20 डिग्री, कितना दे रखा है 20 डिग्री, तो 85 और 20 डिग्री कितना होता है दोस्तों, ये 105 डिग्री होता है। आपका आंसर क्या पूछा था इसने, बी ए डी, ये बी ए डी, अच्छा इसने ये वाला एंगल पूछा था, सॉरी इसने पूछा है एंगल बी ए डी का माप क्या होगा, बी ए डी, इसने ये वाला एंगल पूछा है। आपको पता है दोस्तों पूरा 180 होता है, ये पूरा कितना होता है 180 होता है, पूरा 180 था, उसमें से आपको पता है ये पिचासी हो गया, ये पंचानवे हो गया। जब ये बाहर वाला पंचानवे है तो अंदर वाला कितना बचेगा, 180 में से पंचानवे जाएंगे तो कितना होंगे, ये पिचासी रहेंगे, ये पिचासी रहेंगे तो ये कितना आ जाएगा, ये पंचानवे आ जाएगा। तो आपका आंसर कितना है 95 डिग्री है, जो कि ऑप्शन नंबर सी है दोस्तों। बस आपको इतनी सी चीज समझनी थी भाई, बाहर अपन का टोटल एंगल, ये तो सॉरी ये पिचासी नहीं एक सौ, ओके ओके गल, गलती कर दी अपन ने, ये पिचासी तो ये वाला एंगल था, ठीक है, ये 20 जुड़ेगा तो कितना हो जाएगा 105 हो जाएगा, कितना हो जाएगा 105 डिग्री। जब 105 बाहर है तो अंदर कितना बचेगा, अंदर 75 बचेगा दोस्तों, कितना बचेगा 75 बचेगा, क्योंकि टोटल तो 180 है ना, ये तो एंगल ऑफ स्ट्रेट लाइन है, ठीक है, तो ये बच गया 75। तो आंसर आपका ऑप्शन नंबर ए होगा ना, ये नहीं होगा, ठीक है दोस्तों, क्योंकि वो अपन ने रीड करने में थोड़ी सी गलती कर दी। चलिए अपन बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 56 की दोस्तों। क्वेश्चन नंबर 56 अपन को क्या कहता है, देखिए दिए गए वृत्त की बात कर रहा है, तो मतलब पहले अपन एक वृत्त तो बिना देखे ही बना लेते हैं, ये लीजिए। फिर अपन इस वृत्त की बात करेंगे तो ये एक टेंजेंट है, कोई पॉइंट पे आ रखी है, यहां से स्पर्श करती हुई ये रेखा है, ये जोड़ दिया, ये टी पॉइंट पे जोड़ रहा है, ये ओ है और ये पी है दोस्तों, ये आठ है, ये दस है। अब एक बात पता चल गई दोस्तों, ये बस लिखते ही मुझे पता चल गया कि ये चार दूनी आठ, पांच दूनी दस, तो तीन दूनी छह, बस आपका आंसर आ गया छह। आपका आंसर ऑप्शन नंबर सी। कुछ नहीं, क्यों? क्योंकि किसी भी स्पर्श रेखा पर डाला गया लंब हमेशा 90 डिग्री ही होता है, ये 90 डिग्री है, इसलिए समकोण के अंदर अपन ट्रिपलेट लगा लेंगे। और अपनी ट्रिपलेट कौन सी लग गई? तीन चार और पांच। पांच को दो से गुणा किया, इसको भी दो से गुणा किया, तो इसको भी दो से गुणा कर दो, छह आ गया आपका आंसर, जो कि ऑप्शन नंबर सी था दोस्तों। आशा करता हूं दोस्तों ये क्वेश्चन भी आपको अच्छे से समझ में आया होगा। चलते हैं अपन क्वेश्चन नंबर 57 की तरफ दोस्तों। क्वेश्चन नंबर 57 क्या कहता है देखिए, 57 में भी क्या दिया है, दी गई आकृति है, तो ये लीजिए, मैं पहले तो अपन तो फोटो बनाएंगे। दी गई आकृति बन गई जी। अब इसने कहा कि यहाँ से कोई स्पर्श रेखा यहाँ पे है, फिर यहाँ से भी इस स्पर्श रेखा तक की लाइन खींच दो, ये 90 डिग्री का कोण बन जाएगा, ठीक है। ये टी हो ही गया, ये पी है और ये दिया हुआ ओ, ये सात दिया है, ये 24 दिया है, तो ये कितना होगा, ये 25 हो जाएगा। बस आपका आंसर क्या है, ऑप्शन नंबर सी। क्यों? सात चौबीस पच्चीस, ये ट्रिपलेट है, जब सात चौबीस है तो तीसरा पच्चीस ही होगा। क्यों? क्योंकि ये नब्बे डिग्री का बन ही रहा है, समकोण त्रिभुज तो है ही। बस आशा करता हूं दोस्तों ये बात भी आपको समझ में आ गई होगी। ये क्वेश्चन बहुत ही सिंपल है दोस्तों, बहुत अच्छा लग रहा है, लगता है जब बहुत ही सिंपल क्वेश्चंस होते हैं, एक एक सेकंड के क्वेश्चन है। 58 एक्चुअली क्या ये प्रैक्टिस से जब आपको सिंपल लगने लग जाएंगे और मजा आने लगेगा। आप दो चार पांच बार मेरे वीडियोस को देखिएगा, आपको बहुत अच्छा लगेगा दोस्तों। ये देखिए यहाँ पर एक सेंटर है, यहाँ से ये लाइन गई, यहाँ से ये लाइन गई, ठीक है। ये पॉइंट टी था, यहाँ पे करेंगे तो ये 90 डिग्री का बन गया, ठीक है। ये इसने पी पॉइंट दिया है और ये लिया है ओ, ठीक है। अब इसने यहाँ पे इसको यहाँ से यहाँ तक दिया 10 सेंटीमीटर, ये दिया है 26 सेंटीमीटर। आपको मैंने एक ट्रिपलेट बताई थी पांच बारह तेरह, पांच बारह तेरह, पांच को जब दो से गुणा किया तो कितना आया, 10 आया। इसको दो से गुणा किया तो कितना आया, 24 आया। इसको दो से गुणा किया तो कितना आया, 26 आया। ये आ गया है, ये आ गया है, तो बचा क्या 24, जो कि आपका आंसर क्या ऑप्शन नंबर ए है। इतना क्वेश्चन में कुछ करना ही नहीं, हाथ लगाना ही नहीं है दोस्तों। हाथ भी क्यों लगाएं क्वेश्चन जब बहुत ही आसान है क्वेश्चन तो। चलिए अगले क्वेश्चन की बात करते हैं दोस्तों। अगला क्वेश्चन अपन को क्या कहता है, क्वेश्चन नंबर 59। क्वेश्चन नंबर 59 देखिए, दिए गए वृत्त में ये लीजिए वृत्त बना दो। सबसे पहले तो अपन को वृत्त बनाना है, ये वृत्त बना दिया। अब इसने क्या कहा, इसने कहा कि दिए गए चित्र में ये, चलो अपन बाकी चीजें कंस्ट्रक्ट कर देते हैं। ये ऐसे गया है, एक एंगल यहां से यहां बन रहा है, एक ऐसे निकल रहा है, ठीक है। ये वाला सेंटर है ओ, ये दिया है ए, ये है टी, ये दिया है इसने सी, ये दिया है बी। एक चीज तो आपको पता चल गई दोस्तों कि ये तो 90 डिग्री का बन ही जाएगा, ठीक है। ये इसने कितना दिया है, ये 50 दिया हुआ है, तो आपको पता ही है कि जब ये 50 है, ये 90 है, 90 और 50 140, तो ये कितना होगा, ये हो जाएगा दोस्तों 40। यहां तक की बात तो समझ आ गई। आपको निकालना कौन सा है, आपको निकालना सी ए टी एंगल। आपको कौन सा निकालना है, सी ए टी एंगल। तो आप अपन एक काम और कर सकते हैं, अगर मैं इसको कंस्ट्रक्ट कर लेता हूं, यहां से यहां तक की बात कर लेता हूं, तो आमने सामने के एंगल का योग कितना होता है, या तो आप कंस्ट्रक्ट कर लो। अगर आप कंस्ट्रक्ट नहीं करना चाहते हो दोस्तों, अगर आप, मैं चाहता हूं कि मैं तो यहाँ कंस्ट्रक्ट भी नहीं करूं, तो क्या कर सकते थे अपन, ये देखिए, तो अपन इसके अंदर एक काम और कर सकते थे कि ये तो 50 का हो गया, और 50 और 40 कितने होते हैं, 90, और ये भी कितना हो गया, 90 का हो गया दोस्तों। तो जब ये 90 का हो गया, ए सी बी जो है, ए सी बी जो है ये 90 का है, ठीक है, ये दोनों मिलके 90 हो गए, तो ये 40 का हो गया अपने आप ही। अब अपन को सी, सी ए टी एंगल चाहिए, अपन को ये वाला एंगल निकालना है, अपन को ये वाला एंगल निकालना है। आपको पता है किसी भी स्पर्श रेखा पर, ये क्या है, टेंजेंट है, ये क्या है, स्पर्श रेखा है, और स्पर्श रेखा पर हमेशा ये वाला एंगल जो बनता है ये 90 डिग्री का बनता है। जब ये 90 डिग्री का था, माइनस करेंगे 40 तो कितना आएगा आंसर, 50 डिग्री आएगा। ऑप्शन नंबर कौन सा है आपका, बी है दोस्तों। मैं चाहता तो इसको कंस्ट्रक्ट करके भी बना सकता था, लेकिन कंस्ट्रक्ट करने का कोई फायदा नहीं है, इसने पहले ही अपन को टेंजेंट दे रखी है। अगर ये टेंजेंट दे रखी है तो अपना बहुत ही ईजी हो जाता है क्वेश्चन। चलिए अपन बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 60 की दोस्तों। क्या क्या दिए गए वृत्त में केंद्र ओ, इसमें फोटो कैसा है वो देख लेते हैं अपन। क्वेश्चन नंबर 60 है ये, अपना क्वेश्चन नंबर 60 का फोटो देख लीजिए, ये रहा। चलिए क्वेश्चन नंबर 60 में भी एक डायग्राम बनाया आपने, ठीक है। फिर इसने कहा दिए गए चित्र में वृत्त, वृत्त का केंद्र ओ है, ये लीजिए वृत्त का केंद्र ये ओ है, ठीक है। इस डायग्राम को अपन ऐसा कुछ बना लेते हैं कि ये ऐसा, सॉरी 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 ऐसा नहीं है डायग्राम, डायग्राम चेंज है, एक मिनट रुकिए, डायग्राम देख लीजिए डायग्राम कैसा है ये, ठीक है। यहाँ पे कोई जीवा है, यहाँ सर्कल के साथ में ये ऐसे एंगल बना रहा है, ठीक है। ये ओ है और ये क्या है, पी क्यू है, ये पी है, ये क्यू है, और यहाँ से कोई स्पर्श रेखा है, ये टी है, ठीक है। अब इसने क्या पूछा है, इसने कहा Q P T, Q P T, Q P T जो है ये 50 डिग्री दिया है इसने।
ये 50 डिग्री दिया तो ये वाला अपने आप ही 40 हो जाएगा दोस्तों। ये कितना हो जाएगा, 40 हो जाएगा। स्पर्श रेखा के साथ में हमेशा 90 डिग्री का कोण बनता है। ये टोटल 90 था, ये बाहर वाला 50 है, तो ये अंदर कितना होगा 40, तो ये भी कितना होगा, ये भी 40 हो जाएगा। जब ये 40 है, ये 40 है, 80 हो गया, ये कितना हो गया, ये 100 डिग्री हो गया। आपका आंसर आ गया ऑप्शन नंबर डी आपका आंसर है। बस इतना सा आपको करना था, कुछ नहीं करना है, एक एक देते ही सब समझ में आ जाना चाहिए। ये प्रैक्टिस से आएगी दोस्तों। तो आशा करता हूँ दोस्तों आपको हमारा वीडियो बहुत ही अच्छा लगा और दोस्तों इसी तरह इसी तरह हमारे साथ बने रहें दोस्तों। फिर मिलेंगे एक नए वीडियो में नए जोश और जुनून के साथ और नई ट्रिक्स और नए मेथड्स के साथ में दोस्तों। तो दोस्तों आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद और आभार।